हेलो गाइस नमस्कार। तो सैमसंग ने अपनी लेटेस्ट S24 series launch कर दी है with lots of AI features के साथ में। तो इस बार S24 series में बहुत सारे चेंजेस है, इंप्रूवमेंट्स भी है, तो सब कुछ बताऊंगा बिल्कुल डिटेल में, क्योंकि बहुत सारी चीजें इंटरेस्टिंग है इस S24 series के अंदर। तो इस बार भी आपको इस सीरीज में S24 यानी कि इसका बेस वेरिएंट, उसके बाद में S24 plus और S24 ultra, ऐसे आपको तीन वेरिएंट देखने मिल जाते हैं। और अब की बार सैमसंग ने बहुत ही कमाल का, बहुत ही बेहतरीन स्टेप लिया है, जो कि है अपडेट्स का, जो कि इसको यहाँ पे लॉन्ग टर्म अपडेट्स मिलेगी सात साल की, आपको 2031 तक अपडेट मिलेगी, यानी कि ये बहुत लॉन्ग टर्म तक की अपडेट चलने वाली है। तो ये एक फ्यूचर प्रूफ स्मार्टफोन होने वाला है। अब तक आईफोन यानी कि एप्पल और गूगल पिक्सल के स्मार्टफोन में आपको ऐसे अपडेट देखने मिल रहे थे, लेकिन अभी सैमसंग ने पीछे नहीं है और आने वाले कुछ समय में इनके जो मिड फ्लैगशिप स्मार्टफोन है उनमें भी ये अप्लाई कर सकते हैं। और बात हम करें इसके परफॉर्मेंस की, तो इस बार थोड़ा सा डाउनग्रेड तो आपको देखने मिलेगा इनके दो वेरिएंट के अंदर, जो कि S24 और 24 प्लस है। इनमें आपको स्नैपड्रैगन नहीं मिलता, इनमें आपको मिलता है Exynos 2400 का न्यू चिपसेट, जबकि पिछले पूरी सीरीज में आपको पूरा की पूरा स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 देखने मिला था, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन बात करें अल्ट्रा की, तो यहाँ पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं मिलता, यहाँ पे है लेटेस्ट 8 जेन 3 का चिपसेट। तो S24 ultra में सैमसंग ने कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया चिपसेट के साथ, बट जो 24 और प्लस है यहाँ पे भी अगेन स्नैपड्रैगन देते थे तो कोई दिक्कत थी नहीं यार, लेकिन यहाँ पे फिर से उन्होंने Exynos को डाल दिया। अब देखते हैं कि ये कैसे अभी परफॉर्म करता है, क्या इसमें हीटिंग इशू आते हैं नहीं आते, जो कुछ भी है। यहाँ पे इन्होंने वेपर कूलिंग चैम्बर थोड़ा बड़ा भी कर दिया, तो हो सकता है कि यहाँ पे थर्मल थोड़े बेटर हो जाए, बट Exynos तो Exynos ये स्नैपड्रैगन के बराबर ही नहीं कर सकता। और बात हम करें तीनों वेरिएंट के रैम और रोम की, तो जो S24 best variant है इसमें आपको एट जीबी स्टैंडर्ड रहेगी और आपको तीन वेरिएंट देखने मिलेंगे, आठ एक सौ अट्ठाईस, आठ दो सौ छप्पन और आठ पाँच सौ बारह। एस ट्वेंटी फोर प्लस और अल्ट्रा की बात हम करें तो यहाँ पे बारह जीबी स्टैंडर्ड रहेगी, यानी कि बारह जीबी का आपको डायरेक्टली वेरिएंट मिलेगा, सोलह अठारह जीबी नहीं रहेगा, बारह जीबी से स्टार्ट होगा। और यहाँ पे आपको अल्ट्रा में मिलेंगे तीन वेरिएंट, बारह दो सौ छप्पन, बारह पाँच सौ बारह और जो इसका हायर वेरिएंट रहेगा वो रहेगा बारह वन टीबी का, यानी कि बारह जीबी वन टीबी के साथ में। और जो ट्वेंटी फोर प्लस रहेगा वो बारह जीबी के साथ में आएगा, लेकिन आपको दो वेरिएंट देखने मिलेंगे, बारह पाँच सौ बारह और बारह दो सौ छप्पन। तो आपकी बार स्नैपड्रैगन प्लस Exynos को कंबाइन करके इस सीरीज को लॉन्च किया है। मेरे हिसाब से अगर आप S23 भी खरीदते हो जो कि एट जेन टू के साथ में आता है, तो वो बहुत बेटर ऑप्शन रहेगा, उसकी प्राइस भी कम हो चुकी है। तो अब की बार अगर आप खरीदना चाहते हो सीरीज को, यानी कि एस सीरीज को, तो S24 और 4 प्लस को इग्नोर करना और 24 अल्ट्रा आप अगर खरीदना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आप S24 या फिर प्लस खरीदना चाहते हो तो उस हिसाब से तो आप यहाँ पे 23 या फिर 23 प्लस ही देख लो, क्योंकि वो थोड़े बेटर ही मुझे लग रहा है अब की बार। हाँ, थोड़ा यहाँ पे चेंजेस है आपको यहाँ पे 24 सीरीज में, लेकिन अगर देखा जाए तो वो जो अपडेट के साथ आपको एआई फीचर्स है वो उनमें भी आने वाले हैं। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं डिस्प्ले की ओर, तो यहाँ पे ज्यादा कुछ बड़ा चेंज नहीं है, लेकिन दो जगह पे चेंज है, एक तो अल्ट्रा के अंदर और एक S24 के अंदर। तो अल्ट्रा में क्या है कि इस बार यहाँ पे आपको कर्व देखने नहीं मिलता डिस्प्ले में, यहाँ पे बिल्कुल फ्लैट डिस्प्ले आ चुका है। पहले क्या था कि थोड़ा सा कर्व था, लेकिन अभी पूरा फ्लैट डिस्प्ले हो चुका है अल्ट्रा का भी। बात हम करें S24 की, तो यहाँ पे स्क्रीन साइज एक इंच से थोड़ी बढ़ा दी गई है। पिछले बार क्या था कि S23 के अंदर 6.1 इंच की स्क्रीन थी, लेकिन अब के बाद 6.2 इंच की स्क्रीन है। तो S24 में स्क्रीन साइज है 6.2 इंच की, S24 plus में 6.7 इंच की, जो कि पिछली बार इतनी ही थी।
और अल्ट्रा में 6.8 इंच की, जो कि स्टैंडर्ड है पिछली बार के जैसे। बट जो S24 है यहाँ पे मिलता है फुल एच डी प्लस का पैनल, लेकिन S24 plus और अल्ट्रा में मिलता है क्वाड एच डी प्लस का पैनल। तीनों ही के डिस्प्ले 120 हर्ट्ज के साथ सपोर्टेड है और तीनों ही डिस्प्ले अडेप्टिव है, मतलब कि 1 हर्ट्ज से लेकर 120 हर्ट्ज के बीच में शिफ्ट भी करते हैं। और कुछ दो प्लस पॉइंट ऐसे है कि इस बार जो ब्राइटनेस है वो कर दी है 2600 निट्स की। पिछली बार यहाँ पे 1750 निट्स की थी, लेकिन अभी 2600 निट्स आपको ब्राइटनेस देखने मिलती है तीनों ही वेरिएंट के अंदर। और इस बार आपको S24 series में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास आर्मर देखने मिलता है, जो कि गोरिल्ला ग्लास विक्टस से और बहुत बहुत ज्यादा टफेस्ट भी है। और अब की बार आपको S24 ultra में जो फ्रेम मिलती है वो है टाइटेनियम की, जो कि थोड़ा सा लाइट वेट फोन को बना देती है और ज्यादा टफेस्ट रहती है, क्योंकि इस बार आईफोन ने भी दी थी अपने प्रो मैक्स वेरिएंट के अंदर, इस बार यहाँ पे सैमसंग ने भी ऐड कर दिया अपने अल्ट्रा के अंदर। बट S24 और 4 प्लस में आपको मिलती है आर्मर एल्यूमिनियम की फ्रेम, यहाँ पे टाइटेनियम नहीं है। जो प्रीवियस S23 series थी वहाँ पे सभी में आपको यही फ्रेम देखने मिल रही थी, बस इस बार यहाँ पे टाइटेनियम दी गई है अल्ट्रा के अंदर। और जो लुक्स S24 series के वो लगभग आपको 23 सीरीज के जैसे ही देखने मिलते हैं, थोड़ा स्लाइटली चेंजेस है, जैसे कि S24 ultra जो है इसमें जो एजेस है साइड के वो अभी थोड़े राउंडेड कम कर दिए, यानी कि थोड़े फ्लैट हो चुके हैं, और जो कॉर्नर्स है वो थोड़े शार्प कर दिए पिछले प्रीवियस वेरिएंट के मुकाबले में। और जो S24 और 4 प्लस है तो इनके भी साइड एजेस जो है पूरे फ्लैट कर दिए, यानी कि ये कुल मिला के लोग आपको आईफोन की तरह देखने मिलता है S24 और 4 प्लस का, कुछ वैसे यहाँ पे उससे इंस्पायर्ड है। इन सीरीज में आपको मिलते हैं चार colour option, titanium black, titanium grey, titanium yellow और टाइटेनियम वायलेट। तो इस बार थोड़ा फ्रेश लुक दिया है S24 series को, जो कि देखने में सच में अच्छा लगता है। यहाँ पे चेंजेस भी किए गए जो कि करना भी चाहिए, तो थोड़ा बेटर तो डेफिनेटली लगता ही है। और अब की बार बैटरी एमएएच भी थोड़ी थोड़ी बढ़ चुकी है पिछले वेरिएंट के मुकाबले में। जैसे कि पिछले बार आपको S23 में मिल रही थी थर्टी नाइन हंड्रेड एमएएच की बैटरी और 23 प्लस में थी फोर्टी सेवन हंड्रेड एमएएच की बैटरी। और अब की बार S24 में आपको मिलती है पूरी की पूरी फोर थाउजेंड एमएएच की बैटरी, और जो S24 plus है यहाँ पे आपको मिल जाती है फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड एमएएच की बैटरी, यानी कि यहाँ पे दो सौ एमएएच बढ़ा दी गई है। और जो अल्ट्रा है यहाँ पे उतनी ही बैटरी है जो कि पिछले बार थी पांच हज़ार एमएएच की बैटरी, और जो चार्जिंग सपोर्टेड है वो S24 को मिलता है 25 watt max to max वाला सपोर्ट, और जो 24 प्लस और अल्ट्रा यहाँ पे आपको मिल जाता है 45 वैट चार्जिंग का मैक्स टू मैक्स सपोर्ट। तो इस बार S24 और 4 प्लस में बैटरी एमएएच तो बढ़ चुकी है, बट वहाँ पे स्नैपड्रैगन नहीं है, वहाँ पे है Exynos का चिपसेट। S24 और 4 प्लस में Exynos 2400 का चिपसेट। अब देखना होगा कि भाई कैसा यहाँ पे परफॉर्म करता है, कैसे यहाँ पे वर्क करता है, कितना बेटर ऑप्टिमाइज है बैटरी को लेकर भी, क्योंकि S23 series में ऐसे कोई शिकायत नहीं थी बैटरी को लेकर के, जो कि S22 में ज़रूर से थी। वहाँ पे एट जेन वन था तो वहाँ पे दिक्कत थी, लेकिन एट जेन टू के साथ में बहुत से इश्यूज नहीं मिल रहे थे जो कि टी एस एम सी के थ्रू बनाए गए थे, तो वहाँ पे वो दिक्कत कम थी। लेकिन आप देखते हैं कि 24, 24 प्लस में Exynos है तो वहाँ पे बैटरी बढ़ तो गई है, लेकिन वो परफॉर्म कैसे करती है वो देखना बड़ी बात होगी। तो अगर सही से ऑप्टिमाइज किया होगा तो फिर कोई दिक्कत नहीं, नहीं तो फिर वही अगेन वही आपको दिक्कत देखने मिल सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं कैमरा की, तो कैमरा के अंदर इनके क्या ही कहने। तो S23 के जैसे यहाँ पे S24 में भी आपको बहुत ही कमाल के फ्लैगशिप ग्रेड कैमरा देखने मिल जाते हैं विद एआई फीचर्स के साथ में। अल्ट्रा में आपको मिलता है पचास एमबी का मेन कैमरा, बारह का अल्ट्रा वाइड, दस का telephoto lens with three X optical zoom के साथ में, और फोर्थ कैमरा है अल्ट्रा में वो है पचास एमबी का periscope lens with five X optical zoom के साथ। बारह एमबी का आपको यहाँ पे सेल्फी कैमरा मिल जाता है। और जो S24 और 4 प्लस है यहाँ पे आपको मिलता है तीन कैमरा का सेटअप, पचास का मेन कैमरा, बारह का अल्ट्रा वाइड और दस का telephoto lens three X optical zoom के साथ में और दस एमबी का सेल्फी कैमरा। और इस बार कैमरा क्वालिटी में आपको डेफिनेटली इंप्रूव देखने मिलता है because यहाँ पे एआई फीचर्स को भी यहाँ पे इंटीग्रेट कर दिया है कैमरा के अंदर भी, और हर बार ये कुछ ना कुछ चेंज तो करते हैं, कुछ नया तो लाते हैं कैमरा के अंदर बोलो या फिर किसी और चीज के अंदर भी। तो इस बार कैमरा और भी ज्यादा इंप्रूव हो चुका है। अगर कुछ इंप्रूव नहीं करेंगे तो फिर आपको फोन कैसे बेचेंगे भाई साहब। तो यहाँ पे चेंजेस तो आपको देखने मिलने वाले हैं, जो इनके प्रीवियस वर्जन होते हैं उससे आप इसी कैमरा क्वालिटी आपको थोड़ी सी डेफिनेटली बेटर मिलने ही वाली है। और बात हम करें एआई फीचर्स की, तो आपको शायद से पता ही होगा कि इस बार पूरी की पूरी सीरीज आपको एआई के साथ इंटीग्रेट देखने मिलती है, यानी कि आप कॉलिंग हो, चैटिंग हो, साथ ही में ब्राउजिंग हो, कैमरा हो, एडिटिंग हो, सभी में आपको एआई के फीचर्स बिल्कुल भर भर के देखने मिल जाते हैं, जो कि यूजफुल भी है। और बात ये भी निकल के आ रही है कि जो इनकी S23 series है वहाँ पे भी आपको ये फीचर्स बहुत जल्दी अपडेट के थ्रू मिल जाने वाले हैं। और साथ ही में जो टैब S9 series है या फिर लेटेस्ट फोल्ड सीरीज है उनमें भी आपको ये फीचर्स देखने मिलेंगे कि जो एआई के फीचर्स है आपको इनमें देखने मिलेंगे। और इनका जो S23 FE है उसमें भी आपको ये फीचर्स बहुत जल्दी देखने मिलेंगे अपडेट के साथ में। और पॉसिबिलिटी ये है कि कुछ समय के बाद में ये जो एआई फीचर्स आपको इस सीरीज में देखने मिल रहे हैं, इसमें से बहुत सारे फीचर्स आपको अदर स्मार्टफोन के अंदर भी देखने मिल जाएंगे, जो कि पहले भी ऐसे हुआ है कि इनके महंगे फ़ोन में कुछ ऐसे अच्छे अच्छे फीचर्स आते भी है, लेकिन कुछ समय के बाद में थोड़ा समय लगता है, लेकिन फिर कुछ समय के बाद में इनके अदर फ़ोन के अंदर भी आ जाते हैं, जो कि डेफिनेटली ये भी आपको देखने मिलेंगे। लेकिन चिपसेट थोड़ा उतना कैपेबल होना चाहिए इन एआई फीचर्स को लेकर के। तो अगर आपके फोन में एक तगड़ा चिपसेट है, अगर आपका फोन एस सीरीज वगैरह का है, तो आपको डेफिनेटली ये फीचर्स आगे देखने मिल सकते हैं। और ये जो एआई फीचर्स है कुछ ऐसे काम करते हैं, आपको शॉर्ट में मैं एक्सप्लेन करता हूँ दो तीन फीचर्स जो कि मुझे पता है। जैसे कि मान लो अगर आपको अपने किसी दोस्त से या फिर गर्लफ्रेंड से बात करनी हो जो कि अदर कंट्री की और वो किसी और लैंग्वेज में बात करती है, जैसे कि वो कोरियन के अंदर बात करती है, वो स्पेनिश के अंदर बात कर रही है, वो स्पेनिश हो जो भी हो, तो आपको उसकी बात नहीं समझेगी और उसको भी आपकी बात यानी कि भाषा नहीं समझने वाली और आपको तो भाषा नहीं आ रही है, तो आपको सिंपल से ऐसे कॉलिंग करना है जो कि यहाँ पे लाइव ट्रांसलेट हो जाएगा। तो आप जो भी हिंदी में बात करोगे तो वहाँ पे ट्रांसलेट होके उसको जो है वो स्पेनिश में सुनाई देगा और वहाँ से जो स्पेनिश में बात करेगी तो वो आपको हिंदी में यहाँ पे ट्रांसलेट होके बात समझ में आ जाएगी। तो ये कुछ यहाँ पे लाइव ट्रांसलेट का आपको ऑप्शन मिल जाता है जो कि इसके अंदर आपको देखने मिल रहा है। और साथ ही में इसमें आपको ऑफलाइन ट्रांसलेट का भी ऑप्शन मिलता है, यानी कि आपके फोन में नेट वगैरह सब कुछ बंद हो फिर भी आप यहाँ पे ट्रांसलेट कर सकते हो किसी भी लैंग्वेज के अंदर। आप किसी और कंट्री में हो, आपको अपनी लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही, आपको किसी और को समझाना है उनकी लैंग्वेज में, तो आप बस अपनी लैंग्वेज में बात करो और वहाँ पे उनकी लैंग्वेज में वो कन्वर्ट होकर उनको सुनाई दे जाएगा, यानी कि वहाँ पे कन्वर्ट वो चीज़ें हो जाएगी। तो आप यहाँ पे इजीली उसको कन्वर्ट कर सकते हो, यानी कि ट्रांसलेट कर सकते हो ऑफलाइन भी। ऐसे बहुत सारे एआई फीचर्स आपको इस सीरीज में देखने मिलते हैं जो कि भर भर के हैं। लेकिन और एक फीचर जो कि है सर्कल सर्च का, यानी कि आप पिक के साथ इसको सर्च कर सकते हो। आपके फोन में कोई इमेज है किसी ने आपको भेजी, आपको वहाँ पे सर्च करना है, तो बस आपको वहाँ पे सर्कल करना है, आप उसके पूरी डिटेल्स यहाँ पे निकाल सकते हो बस एक सर्कल करने के बाद में। तो आपकी बार कुछ इस तरह से यहाँ पे लॉन्च की है S twenty four series with A I features को इंटीग्रेट करने के बाद में। तो फिर आप मुझे बताओ कि आप S24 Series में से कौन सा स्मार्टफोन बाय करना चाहोगे, S twenty four four plus या फिर एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा, या फिर इनमें से कोई भी नहीं, क्योंकि हम वेट करेंगे बीबीडी सेल का, आने वाली बीबीडी सेल का, जहाँ पे इनके प्रीवियस फ्लैगशिप फोन बिल्कुल कम से कम रेट के ऊपर आ जाए और इनको हम बाय कर पाए, जैसे कि S twenty three, twenty three plus या फिर एस ट्वेंटी थ्री एफ वगैरह, या फिर आने वाले सेल में आपको और भी कम कीमत में देखने मिल सकते हैं। तो अगर आपका बजट इतना नहीं है, आपको अगर फ्लैगशिप फोन या फिर इनका एक्सपेंस करना है तो थोड़ा वेट कर लो, इनके और जो स्मार्टफोन है जो प्रीवियस वेरिएंट वगैरह वो और कम कीमत में आने वाले हैं। और जो S24 Series है वो उनके लिए जो कि जिनका बजट अभी है, तगड़ा बजट है, उनको खरीदना ही है, इनको एक्सप्लोर करना ही है ए आई सीरीज वगैरह को, तो वो डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। जिनके पास पैसा है वो कुछ भी कर सकते हैं। तो बस आपका पॉकेट अलाउ करता है तो आप फिर अपने हिसाब से चेकआउट कर सकते हो। नहीं तो आज के इस वीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बाय बाय दोस्तों।